टूकी वारतामा एक तो लेखके बदू कई देवानूं न होई एहुँ वारे वारे कऊचु करम के वियंजना प्रधान स्वरूँ छे पड़ बीजी एक महत्वनी वाद याद रखवानी छे के टूकी वारतानों सर्जक जे कई कह छे ए भावक मानी ले एने प्रतिती कर लागे एना गळे उत्तरे ए माटे नी सज्जता अने सजगता सर्जक मा होई जोई चे रिते में स्त्री रुदैनी वाद करी के वाणियों शा माटे जागे तो इनी पाच्छल कारान होई ए शा माटे स्त्री नी नजीक सुतो तो इना माटे पन कारान होई अने एक कारान तमनेन मने गळे उत्तरे एव होऊ जोई सर्जके उभू करेलू छे एव पकड़ाई जोई जोई ए नै तो आजे उँँ एक अदभूत मारी बव गमती वारता जग महने शुँ जोऊ जैंती दलालनी वारता अमारा चोगरा कायम जोयू लखे नै जोयू नै अवे पच्छी एने शुँ जोऊ आनू बाकी छे एनी वाद चे शुँ जोऊ प्रश्नार्थ चे दुनियमा आटलू बदू छे अने जग महननी आँख नजर टूक समयमा जती रेवानी छे एवु डाक्टरे कई दी दू छे तो एणे हवे जे थोडो समय एनी द्रस्टी छे एटला समयमा शुँ जोई लेवू वारता आ वाद करे छे जग महने शुँ जोवू मोटे भागे सर्जट एकज पात्रने केंदर मा राखी ने पंखणी वार वारता करे आमा मत्र जग महन नत हाजर शे जग महननी जवाद छे हाँ जग महन आपणने वाद करतो नसी वाद दलालज करे छे तो त्रिजापुरश कथन रीतीमा एवी वारताव होई जेने आपड़े पात्र केंदर केरेक्टर पॉइंट ओफ यू कईये शे आएवी वारता शे अई आगल थुडाक प्रश्णों जे मुमें शेगो शुके क्लोज रिडीन वारता ने बहु ध्यान्थी वांची ने प्रश्णों उभा करो अने ये प्रश्णों जवाब वारता पोते आपे छे वारता माथी मलेज मलवाज जोईए जो तमे करेला प्रश्ण जवाब वारता माथी नथी मलदो तो क्या इंच ए वारता इटली नबड़ी पड़े छे एवु मानू पड़े दलालनी बहु बढ़ी वारता हो आपड़ी गमती छे ए आघेर पहले घेर होई ए आभलानों टुकडो होई के पच्छी ए जगम होने शूँ जोव जिवी वारता होई चाड डाल मालो होई आपड़ी एमनी बहु सरस्वाता आपड़ो एवो सर्जक्जे टेक्निक प्रत्य दलाले बहु बढ़ी नबली वारता हो डगलो नबली वारता हो आपड़ी छे ए पन हकिकत छे कदाश बदारे पड़ती वारता हो लखी एटले पन एवो होई शक्या आठ संग रह छे अबना पन टेक्निकली साउंड कई शकाई एवी थोड़ीक वारता तो दलाल पासे थी चक्क सज मले जग मोहने शूं जोव एवारता थोड़ा कल्लाकनी वारता जी वारता निदर केटलो समय पसार थाईश एपन आपड़े जोव पड़े मोटे भगे वारतामा बहु लांबो समय गाड़ो नो होई कोईक हिम्मत वालो सर्जय कोई जैन्त खत्री जेवो जे बिल तो पात्र विकासारी ते उम्मर नो ए टुकी वारता ने बहुत पोसाई नहीं पन इना माटे खत्री जेवो सर्जय कोई तो न पोसाई एवो पन पोसाई औने अपने गड़े पन उतरे तो आ वारता जग मोहने शूं जोव ए थोड़ा कल्लाकनी वारता चे समय नो आटलो स आकडों गालों पन मन मां चाले शे चैत सिक्स तरे चाले शे सूल जगत मां चालतो नथी आखी वारता जग मोहनना मानस नी अंदर चाले शे वाचक जग मोहनना पल्ताता भाव जगत साथे ताल मिलावे शे परिणा में जग मोहननू जे समवेदन छे ए मारू तमारू समव बनी जाये। जे घटना प्रधान तानी पच्छी थी बवव आतो थे। जो कोई जिनी नजरे जुए तो आबलानों टुकड़ो के जगमोहने शुजेव। आब आतों मां कीकते आंगली मुखी शकाई मी कोई घटना पंतित ना थी। एटले घटनानों तिरोधान दलालती शरू थाई चुके लूशे। पाचोनी नस्तुटी गई छे, त्या लोई जामी गऊ छे, आने रेटिनल वेन नो थ्रोंबोसिस कहवाई, सच पेशन्स शुब टेक देर लाइज फिलोसोफिकली। अवा दर्दियोनी आखनों कोई उकेलोतो नथी। अमा तातकलिक्तो तमने थवुए नाथी वधारे नुक्षान नी थाई। पाण थोडा दाडे, जते दाडे, तमारी नजर द्रस्टी जती रेवानी। अटली घटना बनी शे, पच्छीनू बदूज जग महनना चित्त मा चाले शे। मोटे भगे वारता नी अंदर शुँ होई, का तो बनी गयली घटनानू कथन होई, का हवे पची बननारी घटनानू होई, अने क्यारे जवलले बनी रहली घटनानू समान्तरे कथन थतु जतु होई। ए प्रमाणमा ओच्छू ओईचावी वारता हो, आ वारता ये वीशे, जिनी अंदर बनी बनती घटनानू समान्तरे कथन थाई रहुँछे, जग महनने शुँचोड़ुमां। जे कई आची पातली सपाटी नीचे जे घटना चे ए मात्र आटली शे। के जग महनने डाक्टरे कहुचे के अवे तमारी नजर जती रेवानी शुँचू. घरे थी निकली अनेक संकूल लागणियों मां थी पसार थाया पच्छी, बव उच्छा कल्लाग मां घरे पाच्छा फरता जग महन मां जे परिवर्तन आयू, ए आ वारता नो विशे परिवर्तन आयू, ए जग महन मां आवेलू मानसिक परिवर्तन चे, बाहिया जगत मां तमे कशुचू जोई शक्ता नथी, डाक्टरे कहुचे हमना द्रुस्टी जांखी थायी छे, दीरे दीरे आठनू तेज विलाई जशे, जेनों कोई लाज नथी, बविश्यमा जती र द्रुस्टी ना ओथार कड़े, जग महन ने अत्यारे जे नवी द्रुस्टी प्राप्त थाई, ये आ वार्ता नों विशेश्च, अचरज, वेदन, त्रास, व्यग्रता, ओथार मां थी, पसार्थतू जग महन नों आंतर्मन, छेले वार्ता ना अंत्पासे, एक तटस्थ अवस्थाने प्राप्त करें, अवे ये शान्ती थी, तटस्था थी, पत्नी साथे वात करी शक्येश्च, जाने के जती रहनारी द्रुस्टी ए, जग महन ने, जीवन ने अने जगत ने जोवानी, एक नवी द्रुस्टी बेट मापी, एव आपणने लागे, जग महन ने द्रुस्टी जांखी थाई शे, डाक्टर पांसे जवनी जरूर छे, केई ते खबर बड़े, अधुद रीते वार्त आविभडे शे, जग महने चश्मा उतारी आँख चोडी, पछी अंगुठा ने आँगलियोनो भारापी पुप चाउठायवा, थाई शके आँखने पोली करी, वांचतो हतो ते पुस्तक माथी यणे वांचवानो प्रहत्न करो, पण विचीत्र हतो, जां जे शक्द पर नजर थेरवे, एमाना एकाद अक्षर नू जाने के गाबडू पड़ी होई एव लागे, लीटियों पर नजर थेरवे, तो छेडे जती पां खेल करती हती, डाबी आँख मीची, जमणी आँखने वधू पॉले करी, जग मौने आसपास बदे जोवाया माइंडियों, खाटला नी इस समुद्र ना तरंग नी जेम उपर नीचे थती रेखाजेवी लागी, कबाट मां पड़ेला पुस्तक माथी चार देखाई तो पा पार्ती हती, ये भयांकार लागवा माटी, शू आँख गई? जग मोहन ना समवेदन विश्वने आपणी सामे लेखा के जे उगहडी आए, अई जे कल्पनों और द्रश्यों आ एक वांचनारों मानस, सामे पुस्तकों नों कबाट छे, ये रीते एने अक्षरों नी अंद तरंग नी जे उपर नीचे शती रेखा बनी गई, तो आवी कल्पना कोण करी शके? एक सामानने मानस ना करी शके? तो दलाले करी ये कल्पना, तो दो वार्ता नीन बढ़ाए के वाए? तो जग मोहन ने आ कल्पना करी होई, तो जग मोहन ना पात्रणू इटलू गजू छ ये सर्जके क्यांक बतावो पड़े, और ये भूल्यान न थी, जग मोहन जर जही रहाँ छे, त्यारे सामे मलदार मानस के छे, जग मोहन भाई, वार्ता सुजी के कभी ता? ये नो, और थे थाए, आ अटलू बदू वांचनारो मानस सर्जक पन छे, और एक सर्जक ने सुजे एवा कल्पनों अई आगल छे, तो शामाटे आवी भाषा आत्वा आवा कल्पनों कारण के पात्र ए प्रकार नूं छे, आ तमारा प्रश्ण नो जवाब वार्ता पोते आवे, पड़े जो पेलू एक वाक्या जग मोहन भाई, वार्ता सुजी के कभी ता, ये तमें चुकी जाओ, तो तमने बे वस्तुनों जवाब नवाए, एक तो आवा कल्पनों काई रित्या आएवा, एनोई नहीं नहीं माले, अन्ने बीजो, वे पच्छी एनने जे जापनीज वार्ता याद आओ आनी शे, सामान्य मानस ने जापनीज वार्ता याद नथी आओ ती, वांचनाराने आओ उठाई शक्ये, एटले तमे जे वार्तामा देखाडों छो, निरुपों छो, ए प्रकारनों पात्रनों लेवल, स्तर, तमे उभू करी शेक्या छो, खरा, प्रतीती कर्तानी आपायानी शवक्छे, जो तमे एवा नथी करी शक्ता, तो सरवाले तमारी व कल्पनों कल्पी शक्ये, एउँ जग्मोहन नों पात्र दलाल उभू करी शेक्या छे, मिल्टननी कवीतानी पंक्तिवों एवा गोले छे, जापानी वार्तावों एवांचे छे, अने एपोते पन सर्जक्छे, तो एनू सम्वेदना जगत विशिष्ट होई शक्ये, पत्नी कई रिते कई शक्ये एनी चिन्तामा घर तरप जई रहला जग्मोहन ना चित्तमा अचानकच जपानी लेखात इशी कावानी एक वार्ता अंदारामा आवता ख्याल जबकेश, चो द्विरेव मुकंदरायमा वार्तामा वार्तागों थेश, मडियाये काक वंद्यामा वार्त दलाल जेरीते वार्तामा वार्तागों थेश, एक कई वार्तानी सफल ता बाजू वधारे, आशरखामनी करवी होई तो काक वंद्या आपड़े वांचेली होई जोए, पन मडियानी सरखामनी ए दलाल वधारे सफल रहाचे, अत्यारे मुएटरू जगई शत्तत जपानी व विश्मौ मा प्रवेशतो और वास्तव recur理 मिश्मौ मा पाच्छो परतो जग मम हमस्युद। जग ममें जापान वारता वाचिख कई एवव शवरुदईगे इएघ करावन तोई प्रश्ण थाई के वार्ताकार्शा माटे जहापानी वार्ता लाएवाँ बिजीरी तेपना वाद थाई शक्की वल अने कमनसी में जहापानी वार्ता वधारे सत्व वालेश जगमहन ना मनमा मनोमन्थन चालेशे पत्नी संदरवेशू सुखाय पूहतू पोते सर्खामणी करच तो सन्निधिक रणनी प्रयुक्ति दलालने खत्रीमा आवीचुकी शे जहापानी वार्तामा खावानों ढोलवा माटे पत्नी पती पर खिजवाई शे तर्तज वार्ताना विश्व मती बारावी जगमहन विचारेशे ना नाहा मारी पत्नी तोनों खिजाए खिजाए दे एनों चाले तो एपोते मने खवडावे पोतानी पत्नी वदूस निहाल होवानों सन्तोष जगमहन ले जह अने कदाच एज वार्ताना अंते एनी जे द्रुस्टी एनी जे नजर बदलाई गई एना माटे आसंतोर्ष कारण हुँच पतनी पर अकाहता गुस्यत हता जापानी पती साथे पोतानी जातने सर्खावता जगमहन मनोमन कबुले छे कि आखी जिन्दगी में पुण बीचुशू कईरू गुस्यत थायो छणकाज कईया गड़ी पहला एविचार तो हतो कि जोईलाउ जगत बर्नों समदर ये वांचीलाउ जेटलू अंचाई तेटलू नजर तो जाती रिवानी छे शुजो काश्मीर ताजमाल एनी लाई मां अकड़ा तो जगमहन घरे पहुँचे शे अने पत्नी चिंता भरास्वरे क्याम आजे कहीं मोडू थाओ ए अटकी जाई शे चंपल जणे पगणी पगमाज रेगे जगमहन पत्नी सामे फरी एनेज आँख थी बरी बरी ने पीतो होई एम पुभोर हो आज सुधी पत्नी ना जे चहरा पर नजर नाखवानी कदी फूर्सत नोती मड़ी पण हवे जे नवी द्रस्टी लाधी छे ए द्रस्टी थी ए पत्नी सामे ताकी रहो छे पत्नी पूछे चे काश्मीर जूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ अने अई वार्तानों शिर्षक स्पष्ट थाई जाई छे जगमोहन ने प्राप्त थाएली नवी द्रस्ती एक नव ग्णान अवे पच्छी एने शुम जोव एक नक्की करिया पे छे एनू बदलायलू मनो जगत वार्तानी अंदर जे परिवर्त नायवू एनू कारण एनू बदलायलू मनो जगत चे वार्ता जे फिलोसोफी मां जई रहे थी अचानक जे रोमेंटिक प्रवाहमां दसी गई तो अखी वार्ता मां जो तुम्हें ध्यान थी जूओ तो तुम्हें कई रीते दलाल गुजराती वार्ताने बेत्रन डगला आगल लेयावे क्या एक वार्ता मां वार्ता रावी पाठक पन वापरे क्या एक मडिया काक वंद्या मां पन वापरे औने पच्छी दलाल वापरे एद वस्तो पच्छी दी सुरेश जोशी पन करवाना जी पर एक सर्जट एना पुरोगामी सर्जट पासे अटकी न जाए ए पोतानी वार् प्रतीती करता संदर्वे बदा जवाब मलवा जोई तमारू पात्र आ प्रकार्मों विचारी शके उच्छे ए आ प्रकार्मों वांचे छे एटले एने आवा कल्पनों सुझे छे आ बधी शरत तमारे सर्जक तरीके याद राखवी पड़े जो सारी प्रतीती कर लागे एवी लार ता सर्जक विवाई तो!